निमोनिया का घरेलू उपचार। न्यूमोनिया फेफड़ों में असाधारण तौर पर सूजन आने के कारण होता है। इसमें फेफड़ों में पानी भी भर जाता है। आमतौर पर न्यूमोनिया कई कारणों से होता है, जिनमें प्रमुख हैं बैक्टीरिया, वायरस, फंगी या अन्य कुछ परजीवी। इनके अलावा कुछ रसायनों और फेफड़ों पर लगी चोट के कारण भी न्यूमोनिया होता है। न्यूमोनिया एक खतरनाक बीमारी है और अगर इससे तुरंत ना लड़ा जाए तो यह फेफड़ों को भी नुकसान पहुंचा सकता है। अगर आपको या आपके परिवार में किसी को न्यूमोनिया है तो आप नीचे दिए गए कुछ आसान से घरेलू नुस्खों का प्रयोग कर सकते हैं। न्यूमोनिया फेफड़ों में असाधारण तौर पर सूजन आने के कारण होता है। इसमें फेफड़ों में पानी भी भर जाता है। आमतौर पर न्यूमोनिया कई कारणों से होता है, जिनमें प्रमुख हैं बैक्टीरिया, वायरस, फंगी या अन्य कुछ परजीवी। इनके अलावा कुछ रसायनों और फेफड़ों पर लगी चोट के कारण भी न्यूमोनिया होता है। लहसुन कुदरती रूप से बैक्टीरिया से लड़ने की क्षमता रखता है। यह वायरस और फंगस से भी शरीर की रक्षा करता है। लहसुन में शरीर का तापमान कम करने और छाती व फेफड़ों में जमा बलगम को बाहर निकालने की क्षमता होती है। कैसे करें उपयोग? एक कप दूध में चार कप पानी डालें और इसमें आधा चम्मच पिसा हुआ लहसुन डाल दें। इसे तब तक उबालें जब तक मिश्रण का एक चौथाई न रह जाए। इस मिश्रण को दिन में तीन बार पिएं। पिसे हुए लहसुन की कलियों में समान मात्रा में ताज़ा नींबू का रस और शहद मिला लें। दिन में तीन चार बार दो से तीन चम्मच इस मिश्रण का सेवन करें। छाती पर लहसुन का रस या पेस्ट मलने से भी आराम होता है। अदरक की चाय पीने से भी लाभ होता है। मेथी के बीज म्यूकोलिटिक गुण होते हैं, जो छाती में जमने वाली बलगम को पतला करने में मदद करते हैं। इसलिए मेथी का सेवन करने से बंद छाती खुल जाती है। मेथी के सेवन से पसीना आता है, जिससे बुखार कम होता है और शरीर से टॉक्सिन बाहर निकलते हैं। कैसे करें उपयोग? दो कप पानी में एक चम्मच मेथी के दाने डालकर उनकी चाय बना लें। इस चाय को छानकर दिन में चार बार पिएं। स्वाद में इजाफा करने के लिए इसमें नींबू का रस मिलाया जा सकता है। जैसे जैसे आपको अपनी सेहत में सुधार दिखने लगे, आप इसकी मात्रा कम कर सकते हैं। एक कप पानी में मेथी के दाने, एक चम्मच अदरक का पेस्ट, एक लहसुन की कली पिसी हुई और थोड़ी सी काली मिर्च डालकर पाँच मिनट तक उबालें। इसे छान लें और फिर इसमें आधा चम्मच नींबू का रस डाल दें। आप चाहें तो इसमें शहद भी मिला सकते हैं। दिन में तीन चार बार इसका सेवन कीजिए, आराम होगा। सब्जियों का जूस पिएं। गाजर का ताज़ा जूस, पालक का रस, चुकंदर का जूस, खीरे का जूस और अन्य सब्जियों के जूस हमारी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं और न्यूमोनिया के दौरान तो इनके लाभ और बढ़ जाते हैं। इनसे इम्यूनिटी बढ़ती है, कफ कम होता है और शरीर से विषैले पदार्थ कम हो जाते हैं। इनमें फास्फोरस की मात्रा अधिक होती है और साथ ही ये पचने में भी आसान होते हैं। कैसे करें उपयोग? पालक और गाजर को मिलाकर आधा लीटर जूस बना लें। रोज इसका सेवन करें। आप चाहें तो रोजाना एक कप चुकंदर के जूस का भी सेवन कर सकते हैं।
हमारे द्वारा दी गई जानकारी को पहले करके देखें, उसके बाद अगर आपको हमारा ये तरीका पसंद आए तो हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को वह अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हाशमी डॉट कॉम चैनल और हाँ, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आप हाशमी डॉट कॉम की हेल्थ संबंधी जानकारियों की वीडियो सबसे पहले देख पाएँ।